हेलो दोस्तों आप सभी को हमारे डेली लाइफ डाड़ी चैनल पर स्वागत है पनेड़ेगा हमारे चैनल पर एंड तेक वीडियो को पूरा देखिएगा तो आज हम बनाए हैं यपी बहुत ही स्वाधिस्ट और टेस्टी है अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो अध चलिए बनाते हैं यपी तो सबसे पहले गैस पर कराहे डाल करके इसमें घी डाल दिये हैं घी जब गर्म हो गया तो इसमें हम बारी कटा हुआ हरी मिट्ची और प्याज को डाल दिये हैं हलका ब्राउन होगा उसके वाद हम इसमें एड करेंगे माशाला ओ देखते रहेगा दोस्तु तो दोस्तु अपना प्यार से होग हमें जरूर दीजिएगा और अगर हमारे चैनल पर अपने होंगे तो चमैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा तो प्याज हलका शाद ब्राउन हो चुका है और इधर पानी गर्म करने के लिए सेस्पेंड में चरहा दिये हैं उसके वाद प्याज में हमने डाले हैं टमाटर ताकि ये भी फड़ाई होकर अच्छा से सौप्ट हो जाए ये सब डालने पर यपी का टेस्ट बहुत ही स्वादिश्ट और टेस्टी बनता है अपना बनाने का तरीका दोस्तो अलग-अलग होता है सब कोई बनाता है पर तरीका अलग-अलग होगा इसलिए आप इस तरीके से जरूर बना कर देखिएगा थोरा शाइस में स्वाद के अनुसार नमक आड़ कर दिये हैं और उपर से ये यपी मसाला होता है वो आड़ कर दिये पानी गर्म हो चुका है तो पानी को आड़ कर दिये हैं पानी तो उबल रहा है और इसमें जितने पैकेट यपी डालना हुआ उतना इसके मसाला का पाउच होगा वो हम इसमें डाल देंगे अच्छा से तो उबल रहा है इसके वाद इसमें आड़ करेंगे यपी को तब तक थोड़ा सा पानी और एड़ कर दिये हैं अब यह रहा है पे जो हमने एड़ कर दिया जैसे जैसे गर्म होगा यह बिल्कुल अलग-अलग हो जाएगा शब और अच्छा से पक जाने के बाद अच्छा से मिक्स हो जाएगा और खाने में टेस्टी स्वादिस्ट लगेगा बच्ची से आने सब को पशांद आते हैं तो बिल्कुल सिंपल तरीका है दोस्तों आप एक बार जरूर बनाईएगा हमारे तरीके से बेस पानी ज्यादा नहीं रखना है हलका सा रहेगा और दोस्तों हमारे यवपी बन करके त्यार हो गया है मिलाते हुए रहेंगे और जब लगे जो फिल्कुल परफेक्ट बन चुका है तब गैस को बंद कर देंगे तो दोस्तों बन चुका है यवपी हमारा अब इसको दूसरे बरतन में डाल लेंगे खाने के लिए बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी बनता है खाने वाले तो वाह वाह करके खाते हैं बच्चे को भी पशंद आता है और चेट पटा नास्ता त्यार हो गया बन करके तो बाय बाय दोस्तों फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाय पहरे एक फिर से हमयाद दिलाना चाहते हैं जो अगर हमारे चैनल पर आप नहीं होगे तो चैनल को लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा बाय